गाइस आप विंडो 10 या फिर 11 यूज करते हैं तो आपने देखा ही होगा दोस्तों अपना laptop या फिर पीसी कितना ज़्यादा स्लो चलता है। ऊपर से दोस्तों अगर आपका सिस्टम या फिर कह लो laptop या पीसी आपका 10 साल पुराना हो गया है तभी तो दोस्तों और ज़्यादा स्लो चलता है, उसमें लैग होने लगता है, कई बार फ्रीज हो जाता है, तरह तरह का प्रॉब्लम आपको देखने के लिए मिलता है अपना पीसी या फिर laptop पर। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम जानेंगे कि कैसे अपना laptop या फिर पीसी का स्पीड को बढ़ाना है, कैसे अपना परफॉर्मेंस को इंक्रीज करना है। आज के इस वीडियो पर मैं आपको पूरी डिटेल पर बताऊंगा। बस आपको जो भी मैं मेथड बताऊंगा ध्यान से दोस्तों एज it is अपना laptop या फिर पीसी पर आपको अप्लाई करना है। Then जो आपको देखना है दोस्तों, जो आपका परफॉर्मेंस होता है वो इंक्रीज हो जाएगा, यानी कि जो स्पीड होता है वो बढ़ जाएगा। तो कैसे करना है दोस्तों, चलिए बिना किसी टाइम वेस्ट के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल गाइस मैं स्क्रीन पर आ चुका हूँ। पहले क्या करना है दोस्तों, आपको पहले मेथड पर स्टार्ट बटन पर क्लिक करके इसमें आपको लिखना है कंट्रोल पैनल। कंट्रोल पैनल लिखने के बाद ये आ जाएगा, इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद यहाँ पे व्यू बाय पर क्लिक करके लार्ज आइकन कर लेना है। लार्ज आइकन करने के बाद यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा पावर ऑप्शन। पावर ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद दोस्तों इस एरो पर क्लिक करने के बाद किसी किसी laptop पर हाई परफॉर्मेंस का एक ऑप्शन मिलेगा। जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ, एरो पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे एस एस रिकमेंडेड है, लेकिन किसी किसी laptop में हाई परफॉर्मेंस का एक ऑप्शन मिल जाता है। अगर नहीं मिलता है तो दोस्तों यहाँ पे क्रिएटिव प्लान पर क्लिक करना है। Then इसमें आपको एक नीचे सबसे नीचे हाई परफॉर्मेंस का एक ऑप्शन मिल जाएगा। हाई परफॉर्मेंस को चूज करके यहाँ से अपना जो भी प्लान का नेम है आपको डाल देना है, जो भी आप रेंडमली दे सकते हैं। Then यहाँ पे मैं हाई लिख के यहाँ से मैं नेक्स्ट करता हूँ। आपको भी ऐसे करना है। नेक्स्ट करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा ये ऑटोमेटिक ऊपर का पंद्रह पंद्रह मिनट ये होता है बाय डिफॉल्ट सेट। तो नीचे का दोनों यहाँ पे मैं चलिए पंद्रह पंद्रह मिनट सेट कर लेता हूँ दोनों को। Then यहाँ पे सेट करने के बाद यहाँ पे सेव चेंजेस पर मैं क्लिक कर लूँगा। सेव चेंजेस पर आपको भी क्लिक कर लेना है दोस्तों। Then यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा जो आपका पावर ऑप्शन होता है दोस्तों, यहाँ पे हाई परफॉर्मेंस पर ये सिलेक्ट हो चुका है, यानी कि क्रिएट हो चुका है एक प्लान। तो यहाँ से क्लिक आपको क्लोज कर लेना है। क्लोज करने के बाद आपको यहाँ पे दो नंबर मेथड पर क्या करना है चलिए आपको बताता हूँ। जो भी मैं मेथड बता रहा हूँ दोस्तों आपको सभी को करना है। Then दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, अपना स्टार्ट बटन पर आपको राइट क्लिक करना है। Then यहाँ पे मैं चलिए स्टार्ट बटन पर राइट क्लिक करूँगा तो यहाँ पे एक टास्क मैनेजर का एक ऑप्शन मिलेगा, टास्क मैनेजर पर क्लिक करना है। Then यहाँ पे टास्क मैनेजर अपना सिस्टम का ओपन हो जाएगा गाइज। होने के बाद यहाँ पे आपको साइड पर एक स्टार्टअप का ऑप्शन मिलेगा, स्टार्टअप पर क्लिक करना है ये आइकॉन पर, ठीक है। तो यहाँ पर आपको देखना है दोस्तों जो आपका laptop का जो स्टार्टअप एप्लीकेशन होता है कौन कौन सा एनेबल है, और साइड पर दोस्तों यहाँ पे हाई इंपैक्ट आपको दिखा रहा है दोस्तों, देखने के लिए मिलेगा इंपैक्ट का सेक्शन पर ही हाई दिखा रहा है, यानी कि अपना laptop का स्पीड में ये हाई इंपैक्ट आ रहा है। तो आपको क्या करना है दोस्तों, जो भी एनेबल है जैसे कि आपको ज़रूरत नहीं है तो उसको क्या करना है, उसमें आपको राइट क्लिक करना है, उसमें जो भी एप्लीकेशन पर, then यहाँ से आपको डिसेबल कर लेना है। देख, देख लेना है दोस्तों, अगर माइक्रोसॉफ्ट का या फिर आपका कंप्यूटर का जो बाय डिफॉल्ट एप्लीकेशन होता है उसको आपको डिसेबल नहीं करना है।
देन यहाँ पे जो भी आप एप्लीकेशन इंस्टॉल वगैरह किए हैं उसको आपको डिसेबल करना है। जैसे कि इसमें मैं ये हाई हो रहा है तो इसको मैं डिसेबल कर लूँगा राइट क्लिक करके, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों जो भी स्टार्टअप एप्लीकेशन होता है वो इसको आपको इसे डिसेबल कर लेना है। देन यहाँ पे ये क्लोज कर लेता हूँ मैं, आपको भी यहाँ से कर लेना है। करने के बाद दोस्तों यहाँ पे तीन नंबर मेथड पर क्या करना है ध्यान से देखिएगा दोस्तों। तीन नंबर मेथड पर दोस्तों आपको दिस पीसी पर चले आना है। दिस पीसी पर आने के बाद यहाँ पे आपको सी ड्राइव मिलेगा। सी ड्राइव पर आपको राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करके प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करना है। प्रॉपर्टीज़ पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको टूल का सेक्शन पर आना है। टूल पर आने के बाद दोस्तों आपका यहाँ पे देखने के लिए मिलेगा एरर चेकिंग। इसमें आपको एक स्कैन का मिलेगा, स्कैन पर आपको क्लिक करना है। स्कैन ड्राइव पर मैं क्लिक कर लेता हूँ। ऐसे आपको यहाँ पे कर लेना है दोस्तों। जब आपका सी ड्राइव को ये स्कैनिंग करेगा, कोई भी एरर वगैरह होगा तो तभी यहाँ पे आपको बता देगा। तो यहाँ पे ये प्रॉब्लम होता है दोस्तों, अगर सी ड्राइव में कोई भी एरर वगैरह होता है तभी दोस्तों अपना laptop भी स्लो चलता है, लैग होने लगता है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा your drive was successfully scan, कोई भी प्रॉब्लम अभी नहीं आ रहा है मेरा सी ड्राइव पर। आपको भी ऐसे स्कैन करके चेक वगैरह कर लेना है, ठीक है। करने के बाद चलिए इसको मैं क्लोज कर लेता हूँ, ठीक है। अभी देन नीचे ऑप्टिमाइज का एक ऑप्शन मिलेगा दोस्तों, नीचे आपको देखने के लिए मिलेगा, तो ऑप्टिमाइज पर आपको क्लिक करना है। इसमें ऑप्टिमाइज पर क्लिक करने के बाद सी ड्राइव को क्या करना है दोस्तों, आपको ऑप्टिमाइज करना है। सी ड्राइव को मैं सिलेक्ट कर लिया हूँ। करने के बाद यहाँ से आपको देखने के लिए मिलेगा ऑप्टिमाइज पर मैं क्लिक कर लेता हूँ यहाँ से। तभी यहाँ पे ये स्कैनिंग करेगा दोस्तों। इसमें भी कोई भी अगर प्रॉब्लम वगैरह है तो आपको यहाँ पे बता देगा। इस तरीके से आपको यहाँ पे चेंज सेटिंग पर क्लिक करके दोस्तों यहाँ से आपको डेली कर लेना है। अगर आपका वीकली या फिर मंथली है तो आपको डेली करके सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। देन ऐसे आपको यहाँ पे अपना सी ड्राइव को ऑप्टिमाइज करना है दोस्तों। ऑटोमेटिकली आप ऐसे एक बार कर लेंगे सेट तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली ऑप्टिमाइज करता रहेगा। इस तरीके से आपको तीन नंबर मेथड पर करना है। चलिए फोर्थ नंबर मेथड पर क्या करना है दोस्तों आपको बताता हूँ मैं। फोर्थ नंबर मेथड पर दोस्तों आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करके इसमें लिखना है आपको रन। चलिए मैं रन लिख लेता हूँ। रन लिखने के बाद ये आ जाएगा, इसमें आपको क्लिक करना है। देन एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। होने के बाद दोस्तों यहाँ पे एक कमांड आपको देना है, इसमें लिखना है आपको क्लीन एम जी आर, ठीक है। क्लीन एम जी आर लिखने के बाद यहाँ से मैं ओके कर लेता हूँ। ओके करने के बाद दोस्तों यहाँ पे जो भी आपका सी ड्राइव है दोस्तों, सी ड्राइव को आपको चूज कर लेना है, जो भी ओ एस इंस्टॉल है जो भी ड्राइव में, जैसे कि मेरा सी ड्राइव पर है, ओके कर लेता हूँ यहाँ से। ओके करने के बाद यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा। देन यहाँ से आपको क्लीन ऑफ सिस्टम फाइल नीचे एक ऑप्शन मिलेगा, क्लीन ऑफ सिस्टम फाइल पर क्लिक करना है। यहाँ पे जो भी आपका फिर से आपको यहाँ से सी ड्राइव को सिलेक्ट करके ओके करना है। देन यहाँ पे डीपली दोस्तों जो भी आपका सिस्टम में कैश फाइल होता है यहाँ पे आपको दिखाई देगा। ध्यान से देखिएगा दोस्तों, यहाँ पर ये ओपन हो चुका है। जो भी फाइल अगर सिलेक्ट नहीं है तो दोस्तों उसको आपको सिलेक्ट कर लेना है, यानी कि चेक मार्क कर लेना है। चेक बॉक्स पर देखने के लिए मिलेगा ये सिलेक्ट नहीं है, यानी कि चेक मार्क नहीं है, इसमें चेक मार्क करके मैं यहाँ से ओके करूँगा। ओके करने का डिलीट फाइल पर क्लिक कर लेना है। देन दोस्तों यहाँ पे जो भी आपका डीप फाइल यानी कि जो भी यानी कि अपना सी ड्राइव पर कोई भी कैश फाइल होता है तो दोस्तों यहाँ दिखाई देता है और आप आसानी से यहाँ से आप डिलीट कर सकते हैं। तभी दोस्तों ये कैश फाइल को डिलीट करने के बाद भी आपका जो स्पीड होता है यानी कि परफॉर्मेंस होता है वो बढ़ जाता है।
चलिए फिफ्थ नंबर मेथड पर क्या करना है दोस्तों, इसे आपको कर लेना है फोर्थ नंबर मेथड पर। फिफ्थ नंबर मेथड पर क्या करना है, फिर से दोस्तों आपको यहाँ से स्टार्ट बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ से लिखना है आपको सेटिंग। सेटिंग लिखने के बाद यहाँ जाएगा, मैं सेटिंग पर क्लिक कर लेता हूँ। Then यहाँ पे ये सिस्टम पर क्लिक करना है गाइज। सिस्टम पर क्लिक करने के बाद सबसे आपको नीचे चले आना है अबाउट का सेक्शन पर। Then यहाँ से आपको अबाउट पर क्लिक करने के बाद यहाँ से आपको एक एडवांस सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, एडवांस सिस्टम सेटिंग पर क्लिक करना है। Then दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा, यहाँ पर एक परफॉर्मेंस विजुअल सेटिंग का एक ऑप्शन मिलता है दोस्तों। इसमें आपका जो भी विजुअल सेटिंग है दोस्तों, आपको अगर सेटिंग करते हैं एक बार तो आपका जो परफॉर्मेंस होता है वो इंक्रीज हो जाता है। तो आपको सेटिंग पर क्लिक करके इसमें आपको देखने के लिए मिलेगा दोस्तों, आपको यहाँ पर चारों ऑप्शन मिलता है। तो यहाँ पे तीन नंबर जो ऑप्शन है दोस्तों, एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस का एक ऑप्शन मिलेगा। ये जो ऑप्शन को आपको सिलेक्ट करना है। चलिए इसमें मैं क्लिक कर लेता हूँ। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा एडजस्ट फॉर बेस्ट परफॉर्मेंस, इसमें आपको क्लिक करना है, ठीक है। Then दोस्तों अप्लाई करके आपको ओके कर लेना है। ओके करके इसको क्लोज कर लेता हूँ। चलिए क्लोज करने के बाद दोस्तों यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलेगा और एक मेथड पर क्या करना है, चलिए आपको बताता हूँ मैं। तो नेक्स्ट मेथड पर दोस्तों आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करके इसमें लिखना है आपको रन। रन लिखने के बाद वो डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसमें एक कमांड आपको देना है, इसमें आपको लिखना है, ध्यान से देखिएगा दोस्तों, जो भी मैं कमांड आपको दे रहा हूँ दोस्तों स्पेलिंग मिस्टेक नहीं करना है, एज it is आपको लिखना है। इसमें आपको टी ई एम पी लिखना है। Then यहाँ से ओके करना है। टी ई एम पी का मतलब होता है टेम्पोररी। जो भी आपका टेम्पोररी फाइल है दोस्तों अपना कंप्यूटर पर ये हिडन रहता है दोस्तों, आप देख ही नहीं सकते, ऐसे नॉर्मली पर कमांड देने पर ही देख ही सकते हैं। तो यहाँ पे टेम्पोररी फाइल आ जाएगा दोस्तों। ये जो टेम्पोररी फाइल होता है दोस्तों, तभी अपना जो डिलीट करना होता है दोस्तों, आपको दिन दिन ब दिन डिलीट करना होता है, लेकिन आप डिलीट नहीं करते हैं। तो आपको क्या करना है दोस्तों, इसको आपको कंट्रोल ए कर लेना है। कंट्रोल ए करके यहाँ से मैं डिलीट कर लेता हूँ। और कोई भी फाइल अगर डिलीट नहीं होता है दोस्तों, इसमें आपको क्लिक करके स्किप पर, इसमें चेक मार्क करके स्किप करना है। Then यहाँ से आपको क्लोज करना है, ठीक है। क्लोज करने के बाद दोस्तों यहाँ पे और एक आपको कमांड देना है, फिर से आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करके रन लिखना है। रन लिखने के बाद दोस्तों यहाँ पे फिर से डायलॉग बॉक्स आएगा। आने के बाद इसमें आपको कमांड देना है percentage T E M P, then फिर से परसेंटेज देना है, then okay करना है। चलिए मैं ओके करता हूँ। ओके करने के बाद दोस्तों फिर से जो टेम्परेरी फाइल होता है दोस्तों यहाँ पे ये शो हो जाएगा। होने के बाद दोस्तों यहाँ से आपको कंट्रोल ए करना है, then यहाँ से डिलीट का ऑप्शन मिलेगा, डिलीट बटन पर क्लिक करके यहाँ से कंटिन्यू कर लेना है। जो भी फाइल डिलीट नहीं होता है दोस्तों उसमें चेक मार्क करके आपको कंटिन्यू करना है। Then यहाँ से क्लोज करूँगा। Then फिर से और एक कमांड आपको देना है, उसके लिए आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करके फिर से आपको रन लिखने के बाद ये डायलॉग बॉक्स आ जाएगा। आने के बाद दोस्तों इसमें आपको लिखना है प्री पैच, देखने के लिए मिलेगा P R E F E T C H. लिखने के बाद चलिए मैं लिख लेता हूँ, यहाँ से आपको ओके करना है। जो भी कमांड दे रहा हूँ दोस्तों आपको स्क्रीन पर मिलेगा। Then यहाँ से कंटिन्यू करूँगा। कंटिन्यू करने के बाद वो फाइल आ जाएगा दोस्तों, फाइल पर कंट्रोल ए करना है। Then यहाँ से डिलीट बटन पर क्लिक करके ये जो सारा फाइल दोस्तों आपको यहाँ से डिलीट कर लेना है। Then यहाँ पे कोई भी फाइल डिलीट नहीं होता है, इसमें चेक मार्क करके स्किप करना है। इसमें डिलीट करने के बाद दोस्तों कोई भी आपका फाइल डिलीट नहीं होगा, तो कोई आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है।
और एक मेथड पर दोस्तों आपको स्टार्ट बटन पर क्लिक करके इसमें आपको लिखना है माउस सेटिंग। चलिए मैं लिख लेता हूँ यहाँ से माउस सेटिंग। लिखने के बाद यहाँ पे आ जाएगा, इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको देखने के लिए मिलेगा माउस पॉइंटर स्पीड। अगर आपका मीडियम पर है या फिर बहुत कम है तो दोस्तों आपको क्या करना है, इसको आपको फुल कर लेना है। देखने के लिए मिलेगा इसको मैं इससे फुल कर लेना है। अगर आपका मीडियम पर है तो, या फिर आपका कम है तो आपको ऐसे फुल करना है। अगर आप जैसे कि मैं कम कर लेता हूँ तो दोस्तों यहाँ पे ये कम स्पीड में नहीं चलता है, स्लो चलता है। तो आपको क्या करना है, इसको आपको पूरी तरह से इसको फुल कर लेना है। तब आपको देखना है दोस्तों कितना ज़्यादा स्पीड चलता है, ठीक है। तो इसको मैं क्लोज कर लेता हूँ, ऐसे ये सेटिंग को भी आपको कर लेना है। गाइस आपने देख लिया कि अपना laptop या फिर पीसी अगर स्लो चलता है तो उसका स्पीड को कैसे आपको बढ़ाना है, पूरी वीडियो में आपको डिटेल पर बता दिया हूँ। इस तरीके से दोस्तों आपको स्टेप बाय स्टेप करने के बाद आप भी सक्सेसफुली अपना पीसी या फिर laptop का स्पीड को बढ़ा सकते हैं। ऐसे ही और ऑसम वीडियो देखने के लिए Dynamic Techno चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। तो मिलता हूँ मैं नेक्स्ट ऑसम वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा। वीडियो पूरी देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया। Have a nice day, see you soon. जय हिंद।